हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर जिसका नाम है Prithvi Study Point. आज की वीडियो में हम fixed deposit जो हम बैंक में करते हैं, जिसे शॉर्ट में fd के नाम से पॉपुलर है, तो उससे रिलेटेड ये वीडियो है। हम इसमें देखेंगे कि fd करने से पहले हमें किस इंपॉर्टेंट बात का ध्यान रखना है, और इसी वीडियो में हम fd calculator देखेंगे जिससे हम अपने आप चेक कर सकते हैं कि हम कितने की fd कर रहे हैं, ठीक है, और interest rate के हिसाब से, टाइम के हिसाब से उसकी क्या मैच्योरिटी मिलने वाली है। तो दोस्तों करना क्या है, जब भी आप fd का प्लान करें तो उसमें सबसे पहले आपको क्या करना है, सपोज़ कीजिए आपको कल को बैंक में जाके fd करनी है, ठीक है, तो सबसे इम्पॉर्टेंट है इसमें कि fd करने से एक दिन पहले हम interest rate की टेबल ज़रूर चेक कर लें, क्योंकि बैंक में क्या होता है वो time to time interest rate change होता रहता है, ठीक है। तो एक एग्जांपल समझते हैं। सपोज़ कीजिए मैं कल को PNB में जाके एक fd करना चाहता हूँ, तो मैं गूगल पे जो है PNB FD interest rate search करूँगा, ठीक है, ऑफिशियल वेबसाइट उसकी आ जाएगी, इस पर टैप करेंगे तो इस तरीके से वेबसाइट खुलेगी दोस्तों। तो यहाँ पर देख रहे हैं डोमेस्टिक टर्म डिपॉजिट लिखा रहा है, इस पर टैप करेंगे तो domestic term deposit below three crore interest rate revised well effective one ten two thousand twenty four. तो आप देख रहे हैं कि एक अक्टूबर को ये अपडेट हुए हैं। तो जनरली हमने क्या करते हैं, ये वीडियो बनाने का उद्देश्य ये है कि जनरली ये लोग करते हैं, मैंने बैंक में खुद देखा है कि लोग जाते हैं और सिंपली बोल देते हैं कि इतने की fd करनी है, तो उनको एक साल, दो साल, तीन साल इस तरीके से या पाँच साल इस तरीके से वो अपनी fd को कराते हैं। वो interest rate चेक नहीं करते। कभी-कभी होता क्या है कि बैंक के कर्मचारी के पास भी इतना समय नहीं होता कि वो आपको ये बता पाए कि सर इस पर जो है interest rate ज़्यादा चल रहा है या इतना चल रहा है, तो वो जितना कह-, कस्टमर कहते हैं उसी हिसाब से fd कर देते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट वीडियो इसलिए बनाई गई है ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा अवेयर हों, उनको पता चले। तो जैसे ही आप इस टेबल पर टैप करेंगे तो देखिए यहाँ पर सीनियर सिटीजन के लिए और जनरल पब्लिक के लिए interest rate यहाँ आपको, आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो भाई जाहिर सी बात है हर आदमी जो है मैक्सिमम interest rate को देखेगा। तो जैसे ही मैं इस टेबल को देख रहा हूँ दोस्तों, तो यहाँ देख रहे हैं सेवन पॉइंट टू फाइव जो interest rate है वो चार सौ दिन की fd पर मिल रहा है और सीनियर सिटीजन को सेवन पॉइंट सेवन फाइव मिल रहा है, ठीक है। तो टेबल देखने से ये बेनिफिट है कि आपको पता चल जाएगा कि किस ड्यूरेशन पर मैक्सिमम interest rate मिल रहा है। अगर आप नॉर्मली सपोज कीजिए आपने कह दिया कि पाँच साल या इस, अ, दो साल उस हिसाब से करा रहे हैं, तो देख रहे हैं पाँच साल तक के लिए six point five zero interest rate है। तो ये नुकसान हमें हो जाता है अगर हम fd करने से पहले interest rate चेक नहीं करते। तो बहुत सिंपल है, जब भी आप करने जाएं या प्लान कर रहे हैं तो उससे एक दिन पहले interest rate चेक कर लें टेबल में जाके, तो आपको जो मैक्सिमम मिलेगा उसी हिसाब से आप कर सकते हैं, ठीक है। अदर बैंक में भी है सेम प्रोसेस है, गूगल पे उस बैंक के fd रेट लिखने, उसकी ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगी, वहाँ से जाके रेट चेक कर लेने हैं। एक बैंक का और देख लेते हैं। तो एग्जांपल सपोज़ कीजिए किसी का बैंक ऑफ बड़ौदा में है और वो बैंक ऑफ बड़ौदा में fd करना चाहते हैं, तो Bob FD interest rate लिख के सर्च कर लेंगे, सबसे ऊपर ही आ जाएगा। इस पर टैप करेंगे तो इस तरीके से जो है ये पेज खुल जाएगा। तो आ रहा है ऊपर ही देखिए domestic fixed deposit callable. Callable ये है कि अगर हम ज़रूरत पड़ती है तो हम इनको तोड़ सकते हैं, बीच में ले सकते हैं। तो ये देखिए 3 अक्टूबर को जो है यहाँ पे इन्होंने रिवाइज़ करा है। तो टेबल चेक कर लेंगे तो यहाँ पे हम देख लेंगे कि मैक्सिमम क्या चल रहा है। मैक्सिमम इनका interest rate चल रहा है seven point one five above two year to up to three year, मतलब 2 साल से ज़्यादा और 3 साल से कम अगर हम कर रहे हैं तो 7.15 का interest rate मिल रहा है और सीनियर सिटीजन के लिए 7.65 मिल रहा है। ठीक है, तो टेबल देख के fd कराना और मैक्सिमम इंटरेस्ट लेना बहुत ही सिंपल है, ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पता होनी चाहिए। ठीक है, अब हम देख लेते हैं, मैंने बोला था वीडियो को ज़्यादा लंबा करना नहीं है, एक देखना है मैच्योरिटी calculator. अब वो किसी भी बैंक PNB में ऐप में, PNB की वेबसाइट पर fd calculator है, मैं उसको ओपन कर रहा हूँ। वहाँ पे क्या है, अमाउंट डालना है, डेज डालना है और interest rate डालना है। ठीक है, और हम इजीली जो है अपनी मैच्योरिटी को चेक कर सकते हैं। तो वापस हम आ गए हैं PNB की वेबसाइट पर। मैं यहाँ पे आपको fd calculator, ठीक है, और एक एग्जांपल दिखा दूंगा 1 लाख की fd का कि मैक्सिमम डेज पे कैसे कैलकुलेट करते हैं। तो देखिए, जैसे हमने देख लिया कि 400 डेज़ में 7.25 का interest rate है, 400 दिन में 7.25 का interest rate चल रहा है PNB पर। ठीक है, तो अब हम कैलकुलेट करके देखते हैं कि अगर हम 1 लाख की fd करेंगे तो हमें कितना बेनिफिट होगा। जैसे ही आप नीचे आएंगे यहाँ पर तो देखिए कैलकुलेट का ऑप्शन आ रहा है। ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हमने क्लिक किया तो यहाँ पर ये calculator आ गया है और यहाँ पे fixed deposit calculator पे मैंने टैप कर दिया है। तो देखिए इस तरीके से आ गया है, maturity value, fix rate of interest और डेज ही आ रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए 1 लाख पहले से ही फीड है। रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे हम चेंज कर सकते हैं। तो जैसे वहाँ 7.25 है तो मैं यहाँ 7.25 लिखूँगा और यहाँ पे आ, ये टाइम है, तो टाइम में देखिए मंथ और डेज़ में ऑप्शन है, तो ये डेज़ पे हम क्लिक कर देंगे तो ये डेज़ में हो गया और डेज़ हैं 400, 400, तो यहाँ 400 लिख देंगे।
तो ये देखिए अब 400 दिन हो गए, seven point two five interest rate हो गया, तो ये हमारी मैच्योरिटी आ गई एक लाख आठ हज़ार एक सौ बयानवे रुपये। बहुत ही सिंपल है, बैंक ने सारी सुविधा दे रखी है। तो आप इस कैलकुलेटर से अगर अदर बैंक का भी कर रहे हैं तो ईज़िली चेक कर सकते हैं। बस आपको interest rate डालना है और टाइम डालना है और अपनी मैच्योरिटी चेक कर सकते हैं। ठीक है, ये सब ऑफिशियल वेबसाइट पर बैंक की अवेलेबल है। तो दोस्तों जानकारी अगर इम्पोर्टेंट लगी हो, और ये सभी उन दोस्तों के लिए है जो बैंक में जाकर fd करते हैं, ठीक है, तो बस वो fd करने से पहले इन दो चीज़ों का ध्यान रखेंगे। जब भी करेंगे तो interest rate ज़रूर एक दिन पहले चेक करेंगे, जो मैक्सिमम चल रहा होगा उसी के हिसाब से fd करें और अपनी मैच्योरिटी को पहले कैलकुलेटर के हिसाब से चेक कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, ठीक है। Thank you.